के इस वीडियो लेक्चर में एक नया चैप्टर हम स्टार्ट कर रहे हैं। चैप्टर नंबर टेन है ये हमारी किताब में ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़ के नाम से। इस चैप्टर के अंदर हम सबसे ज़्यादा जो है फोकस करेंगे फार्मूलाज पे कि फार्मूलाज जो है वो ट्रिग्नोमेट्री में किस तरीके से इस्तेमाल किए जाते हैं। तो सबसे पहले एक बुनियादी बात यहाँ पे हम कर लेते हैं कि हमारे पास जो है वो छः Trigonometric Ratio होते हैं जो कि ट्राइंगल के लिए बनाए गए। There are six trigonometric ratios that is sine theta, cos theta and tan theta. अच्छा, इनके रेसिप्रोकल भी एग्जिस्ट करते हैं जो अभी हम आगे चल के देखेंगे। साइन थीटा जो होता है वो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस होता है, जिसको हम लोग ए अपॉन सी यहाँ पे लिख रहे हैं। Cos theta base upon hypotenuse होता है, बी अपॉन सी हो गया। Tan theta perpendicular upon base होता है तो ए अपॉन बी हो गया। तो इसी तरीके से अगर मैं यहाँ कॉसेक लिखूँगा तो वो हो जाएगा सी बाई ए। यहाँ पे मैं सीकेंट लिखूँगा तो ये हो जाएगा सी अपॉन बी। यहाँ पे मैं कॉट लिखूँगा तो ये हो जाएगा बी अपॉन ए। तो ये हमारे पास तीन तरह के रेशोज़ आ गए। अब ये रेशोज़ जो हैं वो हम किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं कि जहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल है वहाँ पे इन रेशोज़ का काम हमारे पास लाजमी जो है वो पड़ता है हमें। तो ये छः Trigonometric Ratios हैं जो कि बहुत ही बेसिक हैं, आप अपनी Matric क्लास में इसको पढ़ चुके होंगे। नेक्स्ट हमारे पास इसी चीज़ को जो मैंने आपको पीछे लिख के दिखाया, कॉट, कॉसेक और सेक, वो यहाँ पे लिख के इन्होंने दिया हुआ है कि भाई इस तरीके से आप कॉट, कॉसेक और सेक को इस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। अच्छा, नेक्स्ट हमारे पास है radian function, that is the important thing. तो हमें पता है कि रेडियन फंक्शन को हम किस तरीके से डिफाइन करेंगे या इसकी इक्वेशन क्या होती है, इंपॉर्टेंट है। Consider a unit circle in which a point P x comma y, एक पॉइंट है इसके ऊपर एक्स कॉमा वाई और एक पॉइंट है पी। तो अगर आप यहाँ देखें तो ये एक वेक्टर है और इसका प्रोजेक्शन जब आप ड्रॉप करेंगे तो आप ये देखिए कि ये डिस्टेंस एक्स है और ये डिस्टेंस वाई है और ये थीटा है और ये बन रहा है हमारे पास नाइन्टी डिग्री। तो ये हमारे पास है राइट एंगल ट्राइंगल। अब अगर ये राइट एंगल ट्राइंगल है तो ये याद रखिए कि इसमें हम रेशो इस्तेमाल कर सकते हैं साइन थीटा का परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। तो परपेंडिकुलर हमारा वाई हो गया, हाइपोटेनियस यूनिट सर्कल है तो रेडियस वन के बराबर होगा। यूनिट सर्कल के लिए रेडियस क्या होता है, वन के बराबर, तो हाइपोटेनियस वन हो गया, तो it means sine theta is equal to y हो गया। इसी तरीके से जब आप कॉस थीटा यहाँ पर निकालेंगे तो कॉस थीटा होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस, तो बेस एक्स हो गया, हाइपोटेनियस वन हो गया, तो cos theta is equal to x हो गया। तो अब हम ये बात जानते हैं कि sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है। तो यहाँ पे अगर मैं रख दूँ तो ये हो जाएगा मेरे पास वाई का स्क्वायर, ये हो जाएगा मेरे पास एक्स का square equal to one. This is called the radian function. तो it means हमें ये बात समझ में आई कि जब हम ट्रायंगल को यूनिट सर्कल में उठा के रखते हैं तो sine theta become y, cos theta becomes x and tan theta becomes y upon x, यानी कि परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो बच्चे ये यूनिट सर्कल की हमारे पास डेफिनेशन हो गई जिसको हम यहाँ पे देख रहे हैं कि भाई किस तरीके से रेडियन फंक्शन को लिखा जाता है। तो रेडियन फंक्शन बेसिकली होता क्या है, x square plus y square equals to one होता है और ये हमारे पास आइडेंटिटीज़ हैं जिनको हम कन्वर्ट कर देते हैं in the form of x and y.
नेक्स्ट है हमारे पास distance formula. What is distance formula? तो देखें डिस्टेंस फार्मूला कब काम आता है हमारे? डिस्टेंस फार्मूला हमारे पास उस वक्त काम आता है जब एक लाइन हो और इसका एक पॉइंट हमें दिया हुआ एक्स वन वाई वन, दूसरा पॉइंट हमें दिया हुआ एक्स टू और वाई टू। ये ऑर्डर्ड पेयर कहलाते हैं। पहला वाला कंपोनेंट एक्स होगा, दूसरा वाला वाई होगा, यहाँ पे भी पहला वाला एक्स होगा, दूसरा वाला वाई होगा। तो फॉर्मूला क्या होता है, X two minus X one का होल स्क्वायर और Y two minus Y one का होल स्क्वायर। तो ये डिस्टेंस को कैलकुलेट करने के लिए इस फॉर्मूले को इस्तेमाल किया जाता है। जब दो पॉइंट्स हमें लाइन के पता हो तो उनके दरमियान हम डिस्टेंस कैलकुलेट करने के लिए डिस्टेंस फॉर्मूले को इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास sum and difference identities of compound angle. मतलब दो एंगल्स हैं, उनका सम और डिफरेंस। देखिए पहला फॉर्मूला हमारे पास है साइन अल्फ़ा प्लस बीटा, यानी कि sine alpha cos beta cos alpha sine beta. अच्छा, जैसे ही माइनस आएगा दरमियान में माइनस आ जाएगा, फॉर्मूला सेम है। कॉस अल्फ़ा प्लस बीटा में कॉस अल्फ़ा कॉस बीटा, अगर प्लस है तो यहाँ माइनस और यहाँ माइनस है तो यहाँ पे प्लस। तो हमारे पास क्या हो गया ये cos alpha cos beta minus sine alpha sine beta. और अगर कॉस अल्फ़ा माइनस बीटा है तो cos alpha cos beta plus sine alpha sine beta. अच्छा, अब हमें टेन निकालना है तो हम क्या कर सकते हैं, साइन को कॉस से डिवाइड कर दें और उसके बाद सिंप्लीफाई कर लें, या फिर हम इसको डायरेक्ट याद रखें tan alpha plus tan beta upon one minus tan alpha tan beta. इसी तरीके से टेन अल्फ़ा माइनस बीटा क्या होता है, tan alpha minus tan beta upon one plus tan alpha tan beta. तो ये छः फॉर्मूले हैं जो आपने याद कर लेने, रट्टा लगा लेने, घोल के पी जाने, ताकि आपको आगे के सवालात में प्रॉब्लम ना हो। नेक्स्ट है आपने प्रूव करना है कॉट अल्फ़ा प्लस बीटा को cot alpha cot beta minus one upon cot alpha plus cot beta. तो हम यहाँ पे ये लिख लेते हैं कि कॉट अल्फ़ा प्लस बीटा क्या होगा, one upon tan alpha plus beta होगा। तो बच्चों यहाँ पे अगर मैं टेन अल्फ़ा प्लस बीटा को लिखूँ तो ये हो जाएगा tan alpha plus tan beta upon one minus tan alpha tan beta. तो ये हमारे पास हो गया, टेन अल्फ़ा को लिख लें one upon cot alpha, tan beta को लिख लें वन अपॉन कॉट बीटा, और ये हमारे पास हो गया one minus one upon cot alpha into one upon cot beta, क्योंकि tan theta one upon cot theta के बराबर होता है। अब इसको आप ऊपर लेकर चले जाएं, ज़्यादा बेहतर है। तो ये जाएगा one minus one upon cot alpha into cot beta, और इस वाले को अगर मैं सॉल्व करूँ तो ये बनेगा cot beta plus cot alpha divided by cot beta into cot alpha. इसको ऊपर वाले को एलसीएम लेंगे तो क्या हो जाएगा, cot alpha cot beta minus one divided by cot alpha cot beta, और इसको भी हम सॉल्व करेंगे तो cot beta plus cot alpha divided by cot alpha cot beta.
कैंसिल हो गया, ये हमारे पास प्रूव होकर आ गया जो हम प्रूव करना चाह रहे थे। तो ये हमारे पास फॉर्मूला था कॉट अल्फ़ा प्लस बीटा का, और ये हमारे पास पेपर में भी आ चुका है। पुराने पेपर्स अगर आप उठाएंगे तो वहाँ पे इसका प्रूफ वो हमसे मांगता है। तो हमने टोटल यहाँ पे छः फार्मूलों को पढ़ा है पीछे, और दो फार्मूले मतलब एक ये फार्मूला है, और इसी तरीके से कॉट अल्फ़ा माइनस बीटा का भी फार्मूला है। तो कॉट अल्फ़ा माइनस बीटा को भी सेम तरीके से आप ड्राइव करेंगे, मुझे भी बताइएगा, बिल्कुल सेम तरीका है, इसको मैं ड्राइव करके आपको दिखा नहीं रहा। तो टोटल ये आठ फार्मूले हमारे पास बन जाते हैं। इन फार्मूलों को रटिएगा मत, इन फार्मूलों को इस तरीके से आप याद करें कि जब आप क्वेश्चंस करेंगे तो आपको ये फार्मूले ऑटोमेटिकली याद होना शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ तक के लेक्चर के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एक नए क्वेश्चंस के साथ इस चैप्टर के। जज़ाकल्लाह, thank you.
हाँ भाई, वीडियो देख ली, नोट्स बना लिए। अब इस टॉपिक और बाकी टॉपिक्स, पास पेपर्स, इन सब चीज़ों के एमसीक्यूज के लिए फौरन Chaajao ऐप डाउनलोड करो। जल्दी करो और छा जाओ।